नमस्का स्वागत यापका न्यू सिक्स्टीनाइन में मैं हूँ आपके साथ अंक्यता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और चपलपुर के कोटवाले शेतर की गोविंद गंज में शाष्की स्कूल का चज्जा चानक नीचे गिर किया गंदिमत ये रही कि स्कूल के बच्चे लंच होने के काराण ब्लाउन में खेल रहे थे बताया जो रहा है कि स्कूल की बिल्डिंग जरजर हो चुकी है जहां करीब 500 बच्छे पढ़ते हैं पहले से 10 वी तक लगने वाले स्कूल में नियमत कंश्मय लगती है लेकिन कई सालों सा सी यह जरजर हालत के बारेए में बताया लेकिन समस्या का समधान नहीं हो रहा है जबलपुर से यूज चैनले वाज़त खान की रेपोर्ट ये दो-तीन देन पहले सज्जा गिरा हुआ है वो लंच का टाइम था इतिफाक का कोई बच्चा उसकी चपेट में नहीं आया और विगरत दो-तीन महा से उच अधिकारियों के भी संपर्क में रहे कि स्कूल की इस्तिती बड़ी जरजर रवस्ता में है कभी भी कोई भी कैजवल्टी हो सकती है तो किसी भी प्रकार का हम लोगों को ना जनसायोग मिलता है ना किसी प्रकार की रासी मिलती है स्कूल को मेंटरनेस कराने के लिए तो ऐसी इस्तिती में हम लोग भी निरुत्तर हो जाते हैं और यहां पर दर्ज संक्या भी अच्छी है लगबग पांस साड़े पांस सो बच्चे आते हैं अभी दर्ज संक्या और बढ़ने की उमीद है तो लंच का समय था इसलिए कोई कैज्वल्टी नहीं हुई यह लगबग लगबग हम लोगों ने दो तीन पहले मांपावर जी का आगवन हुआ था और जितने भी जन परती नहीं दे थे समय समय पर संसा में आते सबको हम लोग आववत कराते हैं उसके बाद भी हमारे स्कूल के लिए कोई किसी प्रकार की रासी का सहयोग नहीं मिलता है इस खबर पर आपकी क्या है राय हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक लिए धन्यवाद